नमस्कार, आप देख रहे हैं current news और मैं हूं श्रुति। कांग्रेस से इस्तीफा देने वाले ज्योतिरादित्य सिंधिया समर्थक मंत्री और विधायकों को लेकर भाजपा आलाकमान इन दिनों बेहद हैरान है। हैरानी का कारण है भाजपा द्वारा कराया गया एक गुपचुप सर्वे, जिसमें इन 22 पूर्व विधायकों और मंत्रियों में से करीबन दो दर्जन से ज्यादा की सीट खतरे में नजर आ रही है। जी हां, इसी कारण अब भाजपा भी मंत्रिमंडल विस्तार में इन पूर्व मंत्रियों की भागीदारी पर संशय कर रही है। सूत्रों के अनुसार BJP आलाकमान के इशारे पर एक सर्वे एजेंसी ने मध्यप्रदेश में इस्तीफा देने वाले कांग्रेस विधायकों और सरकार के उन मंत्रियों का सर्वे किया था, जिस सर्वे में ये बात सामने आई तो आलाकमान परेशान हो गया, जिसमें भाजपा के टिकट पर कांग्रेस के तेरह पूर्व विधायक और मंत्रियों की हालत पतली दिखाई पड़ रही है। बताया जाता है कि भाजपा आलाकमान इन सर्वे को लेकर चिंतित है और यही कारण है कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह ने अपने मंत्रिमंडल विस्तार में कांग्रेस के पूर्व मंत्रियों को स्थान देने में कंजूसी बरती है। अन्यथा वायदे के मुताबिक तो इस्तीफा देने वाले सभी मंत्रियों को पुनः मंत्रिमंडल में रखना ही चाहिए था। अब संभावना इस बात की भी बन गई है कि मुख्यमंत्री अपना मंत्रिमंडल विस्तार इसी कारण फिलहाल lockdown का नाम लेकर कुछ समय को टाल भी सकते हैं, लेकिन शिवराज सरकार के ऊपर दबाव बढ़ता जा रहा है मंत्रिमंडल गठन करने की। कांग्रेस से आए विधायक बहुत तनाव में हैं कि कहीं मंत्रिमंडल से नाम हट ना जाए, इसी कारण चर्चा है कि जल्द से जल्द गठन हो, परंतु सिंधिया समर्थक उपचुनाव में सीट बचा लेंगे इसकी कोई गारंटी नहीं है। इनके लिए अपना खून पसीना सिंधिया बहाएं तो वो भी बेकार जा सकता है। स्थिति तो यहाँ तक बताई जा रही है कि वर्तमान के सिंधिया समर्थक दोनों मंत्री भी अपनी सीट उपचुनाव में बचा पाएंगे या नहीं, इसकी भी कोई गारंटी नहीं है। वहीं पूर्व भाजपा प्रतिनिधियों ने भी अपनी अपनी सीटों से चुनाव लड़ने की इच्छाएं जताई हैं। इसका कारण सिर्फ एक नहीं है कि कांग्रेस जमीन लगातार प्रचारित कर रही है कि धोखेबाज हैं वो, जो हमारे नहीं हुए तो आपके क्या होंगे। कांग्रेस भी दिन प्रतिदिन सरकार और भागी विधायकों को घेर रही है। कांग्रेस ने भी एक सर्वे कराया जिसमें पार्टी का दावा है 22 में से 19 हार जाएंगे और इसी सर्वे के आधार बनाकर लगातार कांग्रेस BJP पर हमलावर है। कमलनाथ प्रदेश में corona की स्थिति, प्रवासी मजदूर किसानों की समस्या को लेकर शिवराज पर सवाल उठा रहे हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।